नमस्कार, मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. आप अच्छी तरह जानते होंगे कि किसी भी वस्तु का मूल्य उसके गुणों के साथ-साथ उसकी शुद्ध मात्रा से आंकी जाती है। यदि आप वस्तु कम मात्रा में पाते हैं तो आपके द्वारा चुकाया गया मूल्य वस्तु के निर्धारित मूल्य से अधिक होता है, और यदि नाप तौल के उपकरण सही नहीं हो अथवा उन्हें सही तरीके से उपयोग न किया जाए तो वस्तुओं के मूल्य का निर्धारण का कोई औचित्य नहीं रह जाता है। नाप तौल उपकरणों के सही होने पर भी कुटिल व्यवसायी द्वारा हाथ की सफाई से की जाने वाली हानि से तभी बचा जा सकता है जब उपभोक्ता सतर्क हो। चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि जब भी किसी वस्तु को खरीदते हैं तो किन बिंदुओं पर विशेष ध्यान दें जिससे आपको धोखाधड़ी का शिकार न बनना पड़े। बाट का ध्यान रखें। लोहे के पुराने, पत्थर के या अन्य अमानक बाटों से तौली गई वस्तुएं ना खरीदें। बाटों के नीचे छिद्र में शीशे पर नाप तौल विभाग की मुद्रा लगी होती है, इसलिए ध्यान से देख लें कि कहीं शीशा तो नहीं निकाला गया अथवा किसी अन्य वस्तु से छिद्र भरकर बाटों का वजनदार तो नहीं बनाया गया है। माप का ध्यान रखें। तरल पदार्थ खरीदते समय देखें कि माप उपकरण के नीचे या अगल-बगल से चिपकाया हुआ तो नहीं है या माप की डंडी तो नहीं टूटी हुई है। यह देखें कि विक्रेता मापक उपकरण में अंगूठा डालकर द्रव्य तो नहीं माप रहा है। यह देखें कि विक्रेता माप उपकरण पूरी तरह से भरा गया है एवं उड़ेलते समय पूरा खाली किया गया है। यह देखें कि शंकु आकार का मापक उपकरण पिचका हुआ तो नहीं है या उसके अंदर कोई रबर, टीन या अन्य पदार्थ की पैकिंग लगाकर उसका आयतन छोटा तो नहीं किया गया है। लंबाई मापक का ध्यान रखें। कपड़ा, तार या अन्य वस्तु खरीदते समय देखें कि मीटर के दोनों सिरों पर तीर के निशान हैं। यह देखें कि मीटर हाथ से दबाकर आड़ा, तिरछा या कम तो नहीं किया गया है। यह देखें कि कपड़ा या अन्य वस्तु खींचकर तो नहीं नापी जा रही है। तराजू का ध्यान रखें। गोल डंडी की तराजू अथवा भारी पलड़े या फंसने वाले मोटे हुक की अवैध तराजू से तुलवा कर कोई वस्तु न खरीदे। यह सुनिश्चित करें कि तराजू के नीचे चुंबक या अन्य कोई वस्तु नहीं रखी गई है। यह देखें कि आटा तथा अन्य वस्तु तौलते समय पलड़े को पैर का सहारा तो नहीं दिया जा रहा है या पैर से दबाया नहीं जा रहा है और पलड़े दीवार से या अन्य वस्तु से तो नहीं टकरा रहे हैं। जिस पलड़े पर बाट रखें उसके नीचे स्टैंड तो नहीं बना है।
रद्दी या अन्य वस्तु बेचते समय ध्यान रखें कि लकड़ी की तराजू से न बेचें। काउंटर मशीन का ध्यान रखें। यह देखें कि पलड़े के नीचे कोई सिक्का या अन्य वस्तु तो नहीं फंसाई गई है। यह देखें कि काउंटर मशीन समतल व सहगोचर स्थान पर रखी गई है। यह देखें कि काउंटर मशीन पंखे के नीचे तो नहीं रखी गई है। पेट्रोल और डीजल पंप का ध्यान रखें। पेट्रोल या डीजल खरीदते समय प्रारंभ में मीटर शून्य दर्शा रहा है या नहीं, मीटर में दर्शाए गए माप के अनुसार ही भुगतान करें। शंका होने पर उपभोक्ता सुविधा हेतु पंप संस्थान पर रखे प्रमाणित माप से प्रदाय की जांच करें। टैक्सी मीटर का ध्यान रखें। ऑटो रिक्शा या टैक्सी में बैठने के पूर्व देख लें कि मीटर, मीटर गियर तथा असेंबली पर नाप तौल विभाग की मुद्रा लगी हुई है। ऑटो रिक्शा या टैक्सी में बैठते समय ही मीटर को डाउन करवाएं और देखें कि मीटर प्रारंभिक किराया दर्शा रहा है। टैक्सी में बैठते समय विशेष रूप से ध्यान दें कि टैक्सी मीटर का फ्लैग कहीं तिरछा तो नहीं है, क्योंकि ऐसी स्थिति में उसमें वेटिंग चार्ज भी प्रारंभिक किराए में शामिल हो जाएगा। अतः तिरछा होने की स्थिति में ड्राइवर से मीटर के फ्लैग को घुमवाकर प्रारंभिक किराए वाली स्थिति में लाने को कहें। पैकेज की हुई वस्तु का ध्यान रखें। सामान्यतः सभी पैकेजों पर निम्नानुसार घोषणाएं आवश्यक हैं। निर्माता या पैकर का नाम तथा पता, पैक की हुई वस्तु का सामान्य या प्रजातिगत नाम, विशुद्ध मात्रा, निर्माण या पैक करने का माह तथा वर्ष, अधिकतम फुटकर मूल्य सभी करों सहित, अतिरिक्त संबंधित सूचना। यह देखें कि पैकेट पर अंकित मूल्य को विक्रेता द्वारा काटा गया बदला गया तो नहीं है। यह देखें कि पैकेट पर अंकित मूल्य से अधिक मूल्य में तो नहीं विक्रय किया जा रहा है। यदि वजन को लेकर शंका हो तो वस्तु को तुलवा कर खरीदें। घरेलू एलपीजी गैस की टंकी का ध्यान रखें। घरेलू एलपीजी गैस की टंकी में गैस का भार सामान्यतः 14.2 किलोग्राम होता है। इस टंकी पर खाली टंकी का भी भार अंकित रहता है। हाकर या विक्रेता के पास स्प्रिंग बैलेंस रहता है। शंका होने पर गैस की टंकी तुलवा कर खरीदें।
मिठाई की तौल के समय ध्यान रखें। मिठाई को तुलवाते समय कि कहीं दुकानदार मिठाई के साथ मिठाई के डिब्बे को तो नहीं तौल रहा है। यदि दुकानदार ऐसा करे तो उसे मिठाई को डिब्बे के सहित तौलने से रोके। इस प्रकार से आपने जाना कि किस प्रकार आप सतर्क रहकर इन धोखाधड़ियों से बच सकते हैं। यदि इसके बावजूद आपके साथ धोखाधड़ी हो जाती है तो आप परेशान न हो। सबसे पहले दुकानदार को चेतावनी दें कि वह अपनी गलती को सुधारे और वह आपको पूरा सामान दे। यदि फिर भी वह नहीं मानता है तो आप उसके विरुद्ध उपभोक्ता न्यायालय का दरवाजा खटखटाएं और व्यवसायी पर जुर्माना लगाने के साथ ही मुआवजे की मांग करें। अब यदि आपके मन में किसी प्रकार का कोई प्रश्न सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के अगले वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही सूचना प्राप्त करने के लिए घंटी को अवश्य दबाएं। अपने अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता को बचाए रखने के लिए Adhikar Express डॉट कॉम के होम पेज पर जाएं और हमें हर माह दस रुपए का सहयोग करें।